वेल्कम बैक फ्रेंड्स, पार्ट चे में आपका स्वागत है, यहाँ पे A11 is equal to 38 है, A16 is equal to 73 है, और इन दोनों की हेल्प से मुझे A31, बन्ला मुझे 31 नमर का तर्म ढूनना है, मेरे पास ना तो A है ना D है कुछ भी नहीं, अब मेरे को क्या ढूनना है, A31 ढूनना है, तो पह A और D निकाल लेते हैं, फिर हम उस A और D की value यहाँ पे implement करेंगे, तो चलिए अगर मैं A11 की बात करूँ, तो A plus, यह 11 है तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, 10D हो जाएगा, और A16 है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, 16 में से 1 माइनस करो, 15D हो जाएगा, अब दोनों का जो A ह हो तो सेम ही होने वाला है, तो मैं यहाँ से A की value निकालू, A is equal to क्या हो जाएगा, A11 माइनस 10D, ठीक है, A की value अगर मैं 10D को यहाँ पे लेके जाएगा, तो क्या हो जाएगा, A is equal to A11 माइनस 10D, right, similarly, A is equal to क्या हो जाएगा, A 16 माइनस 15D, right, इतना आपको समझ में आ गया, अब दोनों की A की value तो सेम ही होने वाली है, तो दोनों की A की value सेम होगी, it means, यह दोनों सेम है तो यह दोनों भी सेम होने चाहिए, दोनों को equate कर लेते है, A 11 माइनस 10D, और A 16 माइनस 15D, अब A 11 क्या था, 38, माइनस 10D, मालूम नहीं, A 16 क्या था, 73, 15D क्या था, मालूम नहीं, इसको यहां पे लेके आजाईए, इसको यहां पे लेके आजाईए, जिन लोगों ने linear equation की practice नहीं की है, वो लोग यहां पे आके फस जाएंगे, अभी भी time है, linear equation की practice फूल कर लेना, चलिए आगे बढ़ते हैं, 73 में से 38, अब मुझे कैल सी निकालना पड़ेगा, काफी बड़े-बड़े values माइनस में आ ले आ रहे हैं, तो चलिए 73 माइनस 38 कर लेते हैं, 13, 5, 6, 35, यह हो गया, माइनस 35 इस इकल टू, माइनस 5D, माइनस माइनस कट हो गया, D इस इकल टू, चोटे बच्चे वाला नहीं चिखाऊंगा, मैं 5 को निच्चे लेके जाऊंगा, 5, 7 जाचे नहीं बताऊंगा मैं आपको, D is equal to 7 हो गया, अब इस D की वैल्यू को हम क्या करेंगे, यहाँ पर रखेंगे, आप इन दोने में से, यहाँ पर रशकते हो, यहाँ पर रशकते हो, तो A is equal to क्या था, A 11 minus 10D, A is equal to, A 11 की वैल्यू क्या थी, 38, 38 minus 10, into D की वैल्यू 7, A 11 is equal to 38 minus 70, यह हो जाएगा, फिर से आपको मैनस करना पड़ेगा, 70 minus 38, 10, 6, 2, 3, A is equal to हो गया, गलती से भी minus लगाना मत बूलना, क्योंकि 70 बड़ा है, 70 आपको मैनस किसा है, A आगया 32, और D आगया 7, तो अभी हम A 31 निकाल सकते हैं, A 31 is equal to A plus 31 है तो क्या हो जाएगा, 30D हो जाएगा, राइट, तो A 31 is equal to A की वैल्यू माइनस 32, प्लस 30 इन्टू D की वैल्यू 7, A 31 is equal to minus 32 प्लस 210, फिर से माइनस आया है, अब तो इस बार मैं हाट के नहीं करूँगा, कॉम्पूटर रची को बुला लेगा, मैं सम माइनस करने के लिए, कॉम्पूटर बहुत टाइम ले रहा है, मैं यह पी माइनस कर लेता हूँ, 210-32, 8 हो गया, 0, 9, 6 हो गया, sorry, यह 10 हो जाएगा, यह 1 हो जाएगा, तो यह 4, ओके फैल से स्टार्ट हो गया, क्या था 210, 210-32, 178, यह आपका आंसर हो गया, काफी easy questions है, आपको बार-बार practice करनी पड़ेगी, कि क्या find करना है, और क्या given है, मिलते हैं next video के अंदर, कुछ नए question के साथ, और ऐसे videos को आप बार-बार देखिए, तो आपको concept, आपको समझ जाएगे, मुझे क्या करना है, तो videos को आपको बार-बार देखना पड़ेगा, और देखते रहे तो ही आपको समझ में आएगा, मिलते हैं part 4 के अंदर,